नवशकर मैं हूं सूकरदी, रोईजेटर जी और बोल्सकाई में आप सभी का स्वागत है पूरी दुनिया में चाय ही एक ऐसी ड्रिंक है जो जादा मातरा में पी जाती है भारत में भी चाय काफी मातरा में पी जाती है कुछ लोगों को तक दिन में कम से कम तीन से चार बार चाय पीने की आदत होती है लेकिन क्या आपने कभी ये जानने की कोशश की है कि आपकी एक कप चाय में शुगर की मातरा कितनी होती है आपको बता दे, चाय में चीनी की मात्रा जितनी कम होगी, स्वास्त के लिए वो उतनी ही जादा सही साबित होगी बहुत से लोगों को मीठी चाय पीने की आदत होती है ऐसे में वो अपने चाय में शुगर यानि की चीनी की मातरा दो छोटी चम्मत से जादा बिलकुल ना रखें इससे जादा चीनी आपके स्वास्त पर बुरा असर डालती है रोजाना दो छोटी चम्मत से जादा चीनी आपके शरील में कई सारी बीमारियों को जन्म देने में भी एहम भूमिका निभाती है बहुत से लोग ही मानते हैं कि दूद में फैट होते हैं इसलिए वो आपको मोटा कर सकते हैं हालकि यह बहुत सच है कि दूद आपको मोटा करता है इसलिए अगर आप रोजाना दूद वाली चाय पीते हैं तो ऐसा करने से आप मोटे हो सकते हैं अगर आप सुबह उठते ही दूद वाली चाय पीते हैं तो इससे आपका मेटबॉलिजम प्रभावित होता है और आप डिहाइड्रेट भी हो सकते हैं बतादें कि एक कप दूद की चाय में 60 कैलोरी, 5 ग्राम कार्ब और ना के बराबर फाइबर होते हैं इस चाय में दूद की वज़े से 3 ग्राम फैट और इतना ही प्रोटीन साथ में 4 मिली ग्राम सोडियम और 160 मिली ग्राम पोटेशियम भी होता है बेशक ऐसी चाय में कितनी ही कैलोरी क्यों नहों लेकिन फिर भी ये आपके स्वास्त के लिए सही नहीं रहती उमीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया हुगा वीडियो को लाइक और शेयर करें साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें